नमस्कार दोस्तों, मेरे नाम है ड्र विशाल चर्मा और प्रोक्सी ग्यान यूटीब चैनल में आपका एक बार बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों अगर वर्ल्ड अफिरस की बात करें तो इस समय अफगानिस्तान पूरे वर्ल्ड में लाइमलाइट में है तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे प्रोक्सी यूटीब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारे वीडियो को लाइक और शेयर भी कर सकते हैं जैसे कि आप सभी जानते हैं तालिबान जो एक टर्रिस्ट ओर्गनिस्टन है अफगानिस्तान में सब्सक्राइब सेज्ट मोस्ट पार्ट अफगानिस्तान स्पेशली जो उनकी कैपिटल सिटी काबूल है विड्रौल द वड़्डों त्रॉप्स उस अमी फ्रम देर सो तालिबान रिसेंटली उन्होंने प्रोक्लेम किया है कि अभी वो जैसे वो पहले अग्रेसिव थे पिछले कुछ समय में वैसे अग्रेसिव नहीं रहेंगे they will be forming the government there और उनने कहाया कि there will be no witch hunt and that it will respect the traditional and transitional process उनका main objective जो अफगानिस्तान में है वो शरिया ला या मुसलिम लोग जो इनके है शरिया लोग को इंपलिमेंट करना है वो ही इनका main objective है वहाँ पर तालिबन की अगर बात करें सो इसको पश्टो लेंगवेज में तालिबन वर्ड का जो मतलब स्टूडेंट से सो दे रोज अप इन अरली 1990s after the withdrawal of Soviet troops from Afghanistan सो यह एक Islamic fundamentalist political or military organization है जो की अफगानिस्तान में operate करती है यह limelight में उस समय आये जब इनोंने 2001 में World Trade Center में under the leadership of Osama Bin Laden इनोंने USA में attacks किये थे उसके बाद से USA के USA ने Osama Bin Laden को eliminate भी किया और उसके बाद उनने अफगानिस्तान में अपना troops को वहाँ पे establish किया पिछले 20 साल से वह वहाँ पे थे और अब due to the talks between Taliban and US Army and US government USA ने वहाँ से अपने troops in stepwise manner वहाँ से withdraw कर लिये current leader की, Habitullah is the main leader at the moment जो की पश्तून कंधार से है he is currently the leader of Taliban in Afghanistan and Taliban they have set up a council of leaders based in Pakistan called as it guides the group's decisions तो Pakistan का इसमे बहुत बड़ा हाथ है Taliban के ग्रो करने में so they have always been and now Pakistan has also openly favored and accepted the Taliban's acquisition of the Afghanistan तो अगर बात करें इनकी funding कहां से आती है mainly इनकी जो funding है that comes from Afghanistan's illegal drug trade they impose tax on poppy growers and heroin producers in the areas of Afghanistan it controls जैसे कि जो इनका main control region है वो अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच का एक चोटा सा region है जिसको हम North Western Frontier कहते हैं उसको ये पूरी तरह से control करते हैं तो वहां से ये illegal trade drugs का करते थे they have also imposed taxes on businesses and operate illegal mines और साथ ही साथ कुछ देश जैसे कि पाकिस्तान और गल्फ रिजन की Muslim countries जो हैं वो openly इनको funding देती रही है जिसकी वाज़ा से ये इतने strong military organization अपने आप में है हम इसको military organization इसलिए कह रहे हैं because they have lots of arms and according to NATO it is around about 75 to 85,000 so पूरे world में इनको एक terrorist organization का ही दरज़ा दिया गया है तो recently 2020 में दोहा talks हुए थे जिसके accordingly उसके बाद से ही जो Taliban और USA की government है उनके बीच में समझोता हुआ था जिसके दुरान उन्होंने agreement के साथ उन्होंने USA ने यह वहाँ से accept के है कि we will leave the Afghanistan country and this has favored the Talibanis in capturing the Afghanistan region current scenario की बात करें वहाँ पे जो Afghanistan है वहाँ पे जो government है पूरी तरह से fail हो चुकी है अश्रभ गनी who was यह भाई साब जो है he has left the country जो देश के वहाँ के नागरिक हैं वो पूरी तरह से अब लाइन से हट चुके हैं वहाँ पे पूरा का पूरा control अफ तालिबान का है so वहाँ पे गोर्मेंट का जो main failure रहा है वो corruption रहा है अफगानिस्तान की जो government ही वो पूरी तरह से corrupted government थी और उसके साथ-साथ जो अफगान की अफगानिस्तान की जो अफगानिस्तान तालिबान तो जो में शीटीज जैसे काबूल है जलालाबाल थे so like these all cities they have been captured by तालिबान अफ दिस मोमंट so मैंने जैसे कि कहा कि क्या reasons थे Taliban के यहाँ पे अपने आपको establish करने के तो जैसे USA का unconditional exit था after the Doha talks USA ने वहाँ से अपने आपको pull out करना बहतर समझा क्योंकि USA भी कितने साल वहाँ पे रहेगा यह strategic plan होता है because USA भी जानता है कि जो उनका main objective वहाँ पे USA में USA का अफगानिस्तान में यह नहीं है कि वहाँ पे अफगानिस्तान को पूरी तरह से establish करेगा जब तक वो चाहे तो basically main objective उनका जो था वहाँ पे तालिबान से ही उनको fight करना था लेकिन during the due course of time वहाँ पे जो अफगानिस्तान की government थी it did not do well उस वज़ा से वहाँ पे तालिबान के साथ भी उनके ने टॉक ही और तालिबान जो radical organization है USA के साबने उन्होंने अपने आपको in the due course of time उन्होंने अपने आपको एक organization ऐसा प्रोट्रे किया कि वो क्या कर सके यूस आर्मी के साथ उन्होंने negotiations करी जिसके बाद से after the Doha talks they completely now have proclaimed the region of Afghanistan lack of preparation अफगान आर्मी जो है it was totally unprepared and caught by surprise by the Taliban's offensive nature and lack of training of the Afghan forces was also one of the major reasons why Taliban has now completely captured Afghanistan अगर हम इंडिया के stand की बात करें और इंडिया का जो क्योंकि past time में इंडिया के अफगानिस्तान के साथ बहुत अच्छे relations रहे हैं और अफगानिस्तान की government भी जो है पिछली जो government थी वो Pakistan को as a terrorist terrorist state कह चुकी है so इंडिया के काफी सारे friendly relation अफगानिस्तान के government के साथ है लेकिन अभी क्योंकि तालिबान वहां पे पूरी तरह से established हो चुका है so इंडिया ने currently अब जो है it is closely watching what's happening in this particular region of Afghanistan so इंडिया ने अभी immediate steps के तोर पे it has temporarily closed the consulate in kandhar region and evacuated its diplomats जो भी उनकी वहां पे जनता है उनको वहां से निकाल रहे including the ITBP जो forces हैं जो वहां पे government of India ने बेजे थे वो भी वहां से बुला लिए गये हैं वापिस so इंडिया की जो अभी at present embassy है काबूल में it is totally working there but it is having a close watch what's happening in the region of Afghanistan so अगर हम इंडिया के development works जो अफगानिस्तान में पिछले कुछ सालों में initiate किये हैं as a friendly relations with Afghanistan तो 2011 में इंडिया अफगानिस्तान strategic partnership agreement हुआ था जिसमें इंडिया की बहुत सारी help अफगानिस्तान को मिली थी with respect to establishment of infrastructure and institution educational institutions so अगर बाइलेटरल ट्रेड की बात करें तो इंडिया का तालिबन आने से पहले तालिबन के आने से पहले जो वन बिलियन डॉलर का ट्रेड जो अभी तक इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में हो चुका था last year India ने 1 million dollar अगा खान heritage project को रेनोवेट करने के लिए उसको रेस्टोर करने के लिए उसको रेस्टोर करने के लिए उनने they have promised to give Afghanistan this amount of money so Bala Hazar went on also went on to become the significant Mughal fort and where parts of it but they were rebuilt by Jahangir and it was used as a residence by Shah Jahan so India has also you know helped the Afghanistan government previous Afghanistan governments with respect to development of infrastructure and the educational institutions so if bilateral trade की ओर बात करें तो despite क्योंकि Pakistan जो है बहुत सारा डिनायल करता रहा है trade between India and Afghanistan तो इंडिया और अफगानिस्तान का जो trade है it has in the due course of time in the previous year that has grown a lot so जिसमें air freight corridors इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में हैं अफगानिस्तान काफी सारे जो products हैं वो इंडिया को export करता रहा है जैसे जिसमें dry fruits जो mainly हैं वो इंडिया को export करता रहा है और अफगानिस्तान को export करता रहा है तो इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में दो air corridor भी हैं जो काबुल और डेली और हराद डेली के बीच में है अगर ट्रेड की बात करें फर्दर चाबाहर जो ट्रेड कोरिडोर था इट वास्टर इन 2017 जो लेटर ओन इतना ज्यादा नहीं प्रोक्लेम हो पाया लेकिन इत्वाजर डेरेक्ट रूट तुगो तुगो टो अफगानिस्तान बाइपासिंग फाकिस्तान रिजन थू एरान तो अगर हम future prospects की बात करें दोस्तों तो अगर इंडिया की ही बात करें with respect to Afghanistan के साथ उनके क्या relations होएंगे तो इंडिया के पास इससमें बहुत सारे options हैं and they are just putting their steps in a very बहुत सोच समझ के वो इससमें steps ले रहे हैं तो first option जो इंडिया के पास रहता है it is to stick with the original principle of backing only a democratically elected government in Kabul जो कि अभी इतना possible नहीं लग रहा है क्योंकि अभी कल का ही अफगानिस्तान के लीडर्स का एक बयान आया है उन्हें कहा है कि they will not be forming a democratically electing government but obviously they will be imposing the sharia laws but it will not through a democratic process तो एक ये एक तरह से एक setback भी कह सकते हैं हम इंडिया के लिए at the moment अगर दूसरे steps की बात करें जो इंडिया ले सकता है India can learn from US Taliban talks और obviously दूसरा एक step ये रहता है कि उनको what are the developments in Afghanistan at the moment उसके basis पे वो क्या कर सकते हैं they can have talks with the Taliban Talibanis so as to develop or maintain that projects in Afghanistan so India can reconsider its appointment of a special envoy and start track to diplomacy with Afghanistan this is the next or the second route जो इंडिया adopt कर सकता है at the moment so all in all आज हमने तालिबान और अफगानिस्तान में जो भी तालिबान का जो अफगानिस्तान में इस समय इस्टैबलिश्मेंट पूरी तरह से उसके बारे बात करी और बात करी कि भारत के कंटेक्स्ट में क्या माइने रखता है तालिबान का अफगानिस्तान में अस्टैबलिश्मेंट अपना रखना तो दोस्तो आज के इस पर्टिक्लर लेक्चर में इतना ही आशा करता हूँ कि आपको जो करेंट सिचुएशन है अफगानिस्तान में उसके बारे में थोड़ा बहुत जानकारी मिली होगी अगले लेक्चर में दुबारा से आपके सामने किसी एक नए टॉपिक के साथ आएंगे तब तक के लिए धन्यवाद